राश्टपती द्रौब्धी मुर्वू नई दिल्ली माई डॉक्टर हरे कृष्ण महताबरी 125 वी जैन्ती समारो निकरिया संबोधित कया डॉक्टर महताबरी देश ने एक जुट करवा माई री महतपूर्ण भुमिका के संजे मुर्ती बणिया भारता नियंत्रक और महालेखा परिक्षक राश्टपती द्रौब्धी मुर्भू दिलाई पद और गूपनियता रिशपद पंजी माई हो रिया अंतराश्टिय भारतिय फिल्म महस्तव माई प्रसार भारती रा OTT प्लेटफॉर्म वैप्स ने करियो गियो लॉंच अब बिना किनी सब्सक्रिप्सन रे आपना पसंदीदा दूर दर्शन क्लासिक्स ने आसानी सुकरियो जासा के लो इस्ट्रीम प्रदेश माई साथ विधान सभावा खातर हुया उप्चुनावरी 23 नवंबर ने वेली मतगणना निर्वाचन विभाग मतगणना रही सगली तैयार्या करी पूरी और प्रदेश माई तापमान माई कमी आबासू सर्दी रो असर्वियो तेज सबसु कम यूंतम तापमान सीकर अफ अधैपूर माई 6.7 डिक्री सेंसियो परियो की तर्स नवसकार डीडी न्यूज राजस्तान रे राजस्तानी खबरा रे इन बुलेटीन माई आपरो घणे मांसू स्वागत है मैं हूँ आपरे साथे विकास और अब खबरा विकतवार राश्टपती द्रौपती मुर्मु कया कि डॉक्टर हरे कृष्ण महताब महत्मा गांधी रा संदेश रो प्रचार करिया वना देश ने एक जुट करबा माई महत्यपुन भूमी का रही ही राश्टपती द्रौपती मुर्मू आज नई दिल्ली माई डॉक्टर हरे कृष्ण महतापरी 125 मी जैनती समारों ने संबोधीत करिया इडमों के वणा कया कि डॉक्टर महतापरा प्रयासासू ओडिसारों एकी करण हुयो है राश्टपती द्रौपती द्रौपती मुर्मू ने डॉक्टर हरे कृष्ण महताप को 125 मी जैनती पर दिल्ली के विज्यान भवन के उन्हें ने कारिक्रम का उद्गाटन किया और इस कारक्रम में शिक्षा मंत्री धर्मिन प्रधान, संस्कृति और बरेटन मंत्री गजेंद शेखावत और उडिशा के मुख्य मंत्री मोहन चरण माजी भी मुझूद रहे इस उसर पर संस्कृति मंत्राले ने रहे क्रिशन महताब के जीवन और विरासक पर इक प्रधर्शनी का भी आयोजन किया कारक्रम को समोधित करते हुए राश्टपते मूरमु ने काहा रहे क्रिशन महताब का जीवन सभी के लिए प्रेयर नस्तो तरह सतंत्रता से नानी नवभारत के निर्माताओं में से एक भारत माता के सपूत उतकोड के सरी डक्तर हरेकुष्ण मोहताब की 125 में जन्म जयनती के अपस्वर पर मैं उनके प्रती हृदय से सरधान जली और पिद कारती हूँ यहाँ प्रस्तुत की गई डक्तर मोहताब के जीवन से जुड़ी चीत्र प्रदर्शनी पुस्तोक और सोट फिल्म शिख्या और प्रणा के सरो थे यहाँ को वीबर राधानात राय के प्रेरोगीत सोर बे संग्न जननी भारत धरनी का जो गायन किया गया है मधूर संगीत इसके लिए मैं बहुत प्रभावी थूँ हम जो छोटे थे स्कूल में पढ़ते थे ओपिनिंग संगे हिसाब से इसको हम गाते थे इसलिए यह मेरे दिल के बहुत करिये थे राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू आज के संजय मूर्ती नी भारत दा नियंतरक और महालेका परिशक यानि सीजी रापद और गूपनेता रिशपद दिलाई के संजय मूर्ती आंद्रप्रदेश केडर रा उनिस्तो नवाची बेच रा आईस अधिकारी है वे ग्रिश्चन मुर्मूरी जगाले वेला मैं कुंडरू संजय मूर्ती जो भारत का नियंतरक महालेका परिखक नियुक्थ हुआ हूँ इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अखुन रखूंगा तो था मैं सम्योग प्रकार से और स्रधा पुर्वक तो था अपनी पूरी यग्यता ज्यान और विवेक से अपने पद के कर्तवयों का भोई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना पालन करूंगा तो था मैं सम्विधान और विधियों की मर्यादा बनाए रखूंगा मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा सू आज जैपूर माई डेनमार करा राजदूत फ्रेडी स्वेन मुलाकात करी या उनारे शिष्टा चार भेठी इनमोके डेनमार करा राजदूत स्नु विभिन विश्या माथे चर्चा करी की जैपूर माई दो दिवसिया ICC डेरी इनोवेशन समीट रो चोथो संस्करण शुरू ही क्यों समीट माई विश्यषग्य डेरी माई उत्पादक्ता बढ़ाभा खातर नवाचार माथे आपना विचार साजा करिया समीट रो आयोजन इंडियन चेंबर आफ कोमर्स का निसु कर्योगियों है जिनमाई पशुपालन डेरी मस्यपालन और केंद्र सरकार रा पशुपालन और डेरी मंत्राले समीट कई दूजा संक्टन सयोग करिया है विश्यषग्य बताया कि उध्योग 4.0 करांतीरे पच्छे डेरी 4.0 दूद उध्योग खातर एक नुवो मानक बन गियो है जिनमाई नई और उन्नत डिजिटल तक्निकारो उप्योग करियो जारियो है और यह जो दो दिन का यहां सम्मेलर हो रहा है उससे हमने यह देखना है कि अभी हमारे पास कितने गैप्स हैं पेरी इंडेस्टि की आज क्या दशा है उसमें कितनी आगे बढ़ाने की संभावना है तो यहां जो एक्सपर्ट यहां आए हैं तो अपने बात रखेंगे और उस से आगे कि आने वाली जो भी योजना हैं उनको सही रूप से मार्ग दर्शित करेंगे उदेपुर माई राजस्थान ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समीट रेतेद कुल 22 प्रोजेक्ट माथे M.O.U करिया गिया है जिन्सू अठे इस्थाने लोगा ने रोजकार रा आउसर मिलेला और परिटन राशित्र माई विकास वेलो प्रस्तु थे आरपट उदेपुर शहर भारत का ऐसा शहर है जो उत्कृष्ट महलों और जीलों के लिए प्रसिद्ध है इस शहर को स्मार्ट सिटी के नाम से भी जाना जाता है उदेपुर में परियटन इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए राइजिंग राजस्थान ग्लोबल इन्वेस् कंपनियों, अंतरराश्ट्रिय संस्थाओं और निवेशकों को राजस्थान में आकर काम करने के लिए आमंत्रित करना है लेक सिटी में हुए इन MOU से शहर में करीब 910 करोड का निवेश होगा जिनके माध्यम से करीब 2000 लोगों को रोजगार उपलब्ध होगा प्रदेश म सरकार दोरा राजिजिंग राजिस्थान के दोरा जो बड़े-बड़े MOU विबिनी चेत्रों में परेटर इंडर्स्थान में फाइदा होने वाला है परेटर में विश्यस तर्फ में कह सकता हूँ जहपूर, उदेपूर, जोद्पूर, बड़े-बड़े होटल जो इन्व जहां घूमने आने वाले परियाटकों को लाभ मिलेगा और शहर के स्थानिय बाजारों को आर्थिक फायदा मिलेगा और रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे यह है अशर्फ को इ theo बाता है और र नारे स्य फायदेगों सहाया हुआँ, तो आपको को दियाणा, कि नारीिज़कों को पहीदा मिलेगा तो इसफएदा हों, और उदेपूरा, आपको पहिछाना, おज मेरे यहां का कभा यहां शमन को भी ऐनिपूर, पैचान डगता है और मेरा मानना यह है कि यह MOU होने के बाद में यहापे टूरिजम में भी बहुत अच्छा उच्छाल आएगा प्रॉपटी वगरा में भी आएगा और अवरॉल विकास हो गई उदैपुर में एक साथ हो रहे करीब दो दर्जन MOU से इस्थानिये व्यापारियों में भी खुशी का माहौल है व्यापारियों का कहना है कि इससे शहर में रोजगार के कई नए अवसर बढ़ेंगे जिसते व्यापारियों का आर्थिक उत्थान हो सकेगा इस्थानिये व्यापारियों के साथ ही उदैपुर भूमने आने वाले परियाठकों ने सरकार की इस पहल की सराहना की है बियोरो रिपोर्ट दूरदर्शन समाचार जैपुर प्रसार भारती रा OTT प्लेटफोर्म वेप्स ने पंजी माय हो रिया अंतराष्टिय भारतिय फिल्मों सवरे दोरान लॉंच करयो गियो OTT प्लेटफोर्म व्रा लॉंच होबा सु अबे बिना किनी सब्सक्रिप्सन रित थे आपना पसंदीदा दूरदर्शन क्लासिक्स ने आसानी सु स्ट्रीम करने देख सको हो भारत की संस्कृती का दरपण प्रसार भारती है कराता भारत के हर रूप का दर्शन गोवा के अंतराश्ट्रीय फिल्म महतसफ के 55 संस्क्रन की शुरवार वैश्विक सिनेमा बाजार की जरूरतों को पूरा करने के लिए कई नई पहलों और पहलों के शुभारम के साथ शांदार अंदास में हुई भारती डिजिटल मीडिया परिद्रिश्य के लिए एक महत्वपूर्ण विकास्ट में प्रसार भारती का बहु प्रतीक्षित OTT प्लाटफॉर्म इफी के दौरान लाइव हो गया प्रतिश्टित अंतराश्ट्री महतसफ में इसका आधिकारिक शुभारम हुआ पिछले 90 साल से आकाश्वानी और दूर दर्शन और फिर जब यह मिले तो प्रसार भारती भारत के लोगों को information, entertainment, education सब कुछ प्रदाय करते रहें यह हमारा उदेश्य है कि हम हर उस platform पर उपलब्द रहें जहां पर की audiences है audiences जब medium wave पीती हैं तो वो radio broadcast होते थे FM broadcast आये, television broadcast आये, color television broadcast आये, high definition television broadcast आये इसके बाद free dish और satellite के माध्यम से प्रदाय आये तो अब चोंकि digital माध्यम से हमारी audiences काफी कुछ content प्राप्त कर रही है तो यह उचेत ही है कि प्रसार भारती भी digital domain में प्रवेश करे और इसके माध्यम से भारत भर में जो हमारे शहरों में, गाउं में, सुदूर शेतरों में जो लोग रह रहे हैं उन तक अपना content पहुचा सकें और जो भारती मूल के लोग हैं, जो अन्य देशों में हैं जो भारत में रुची रखने वाले लोग हैं, जो पूरी दुनिया में हैं उनको भारत के समाचार, हमारी जो historical archives हैं हमारे entertainment programs, हमारे नए programs, हमारी films, games, e-shopping सब कुछ एक package में उपलब्द कराएं प्रसार भारती का OTT platform, दर्शकों को live channel, archival footage और original programming सहित विवित प्रकार की सामगरी प्रदान करने के लिए तयार है ये platform परिवार के अनुकूल सामगरी पर भी ध्यान केंद्रित करता है जिसका लक्ष है, सभी उम्ड के दर्शकों के लिए एक संपून, मनुरंजन, अनुभव प्रदान करना है प्रसार भारती हमेशा से एक परिवार मुलक कारिकरम रहा है जिसमें सभी चैनल जो हैं उन्होंने ऐसे कारिकरम प्रसारित किये हैं जिनें आप अपने पूरे परिवार के साथ बैट करके इंजॉई कर सकते हैं आने वाले दिनों में भी हमारे यही प्रयास रहेगा कि जो हमारी लेगिसी है जो हमारी हिस्टरी है उसको हम लोग और मजबूती से नई डोमेन में भी आगे बढ़ाएं OTT प्लाटफॉर्म का लक्ष है विरासत की तस्वीरों के खजाने सहित दो हजार से अधिक शीर्षकों के अपने विशाल संग्रे को प्रदर्शित करने के लिए एक बाजार बनाना है दूरदर्शन तो हमारे खून में था अब वेव हमारी सांसों में होगा बतलब अच्छी बात है इनसे सारी चीजें बहुत जगा सिनिमा पहुंचती है इन OTT प्लेटफॉर्म वेवस माते आप सग्ला रूप पसंदीदा चेनल डीडी राजस्थान भी उपलब्ध है आप डीडी राजस्थान रा सग्ला कारेकरम भी इन OTT प्लेटफॉर्म वेवस माते देख सको हो चालो बढ़ा अगली खबर री और प्रदेश माए साथ विधानसभावा खातर हुया उपचुनावरी मतगणना तेईस नवंबर ने वेली इन्डे तेज जुन्जुनू विधानसभा उपचुनावरी मतगणना अठेरा सेट मूतिलाल कोलीज परिसर माय वेली रिटर्निंग अधिकारी हवाई सिंग यादो बताया कि मतगणना सुबह आठ बज्या सुशुरू वेली सबसु पहली पोस्टल बेलेट मतपत्रारी गिनती करी जावेली इन्डे पच्छे बारा राउंड टेबला मा थे 22 राउंड माय मतगणना वेली वना बताया कि मतगणनारी सगली तयारियां पूरी कर ली है पर राउंड के लिए प्रविस वोटर्स है उनकी पहले प्री काउंटिंग यानि स्केनिंग का कारी होगा और इसकेनिंग के बार में उनको जो पोस्टल बेलेट की तरह ही उनको रूम नंबर एक सो आटनी गिंती के लिए पहले रुजान हमारे फर्स्ट राउंड के जो एवियम की मतगणना का पहला रुजान है उनको पोने नो बजे के आसपास हमें राप्त हो पूर्व मुख्यमंती वसुन्रा राजे आज उदेपूर पूगी जठे समोर बाग माए मेवाड राजपरिवार रा वरिष्ट सदस्य दीवंगत महेंडर सिंग मेवाड रा निधन माते समवेदना वेक्त करी इन दोरान राजे रास समन सांसत महिमा कुमारी और नात द्व पाली माय राजस्थान राज्य भारत स्काउट गाइड रोज जिला इस्तरिय चार दिवस्ट प्रस्टिक्षन शिविर रोज आयोजन करियों जारी हो है स्काउट गाइड रा सीएओ गोविद मिना बताया कि शिविर माय जिलारा 102 इसकुलासू 466 स्काउट गाइड भाग ले रिया है शिविर रोज समापन वे लो वना बताया कि इन प्रतिभाग्या मायसू राष्टपती और राज्यपाल अवाड खातर कुछ छात्र छात्रा मारो चयन कियो जावे लो स्काउट गाइड संक्ठन पालीरा अध्यक्ष महिंद भुहरा कया के स्काउट गाइड देश निर्माण माय आपनों उत्कृष्ट योगदान निभावे है वे जीवन माय परहित खातर सेवारी मिसाल कायम करे है शिविर माय स्काउट गाइड ने मेपिंग, लेसिंग, कमपास समित कई गैजेट बनावारो प्रस्क्षन दियो गियो अब जो एजपरिम का सिले बस है, उसके मिसारें की लोग बुक की जाच और सारी चीजें की जा रही है सुबर छे बज़े से लेके रात को आठ बज़े तक इनका वो चुलता है प्रोग्राम सेडिल अलग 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 हमारे पास 16 एक्जामिनर है जो इनका आसेस्मेंट करते हैं और यह सारा करवाते हैं हमारा करतार सारी रजली से पहले हम्हें धनका करताम में किष्टे के समून हें यह विया पर रचिस्टिग एम से केम में एप मैं ने लॉग बज्टिक अधिय किया हैं मात आफट सब्सक्राइब हैं आफ पर क्र सुच्बात जना नहीं लस्कारी शीह का ऐसे हम लोगों भारतिय खाद्य निगम गेहुरा नियूंतम समर्थन मुल्य माई बढ़ोत्री करी है। सहकारी समीत्यारा डिप्टी रजिष्टरा राजिनर प्रसाद दायमा बताया के आगला साल मार्च सुन जून ताई अजमिल मंडल माई ग्यारा केंडरा माथे समर्थन मुल्य माथे ग्यों रिखरीत करी जावेली इन माई केकडी और कादेडा ने भी शामिल कर योगियो है। सबसे बड़ी प्रकरिया इसमें है कि किसान अपनी उबज की गिरदावरी ले जाएगा, कहीं पी जाके अपनी जो इमित्र सेंटर है, उसमें अपनी गिरदावरी ओनलाइन अपलोड करेगा, फिर रेजिटेशन करा देगा, रेजिटेशन के बाद में उसके टोकन नंबर, उसके mobile पर आजाएगा, उसके registration नमबर आजाएगा, उसके token नमबर आजाएगा, token के हिसाब से उसकी date fix होती है, पहले वो अपना नमुना लाके नमुना पास कराता है, फिर जितनी उबज होती है, 25 कुंटल minimum हम एक किसान से खरीबते हैं, उसमें अपना लाके sample पास कराता है, इसमें government की तरफ से transportation, handling और uploading सारा काम हमारा रहता है. इसमें उसमें इसमें उना-पास रूपे नमुना पंचार की ते सार्चास पास कर जारा किसान से खरीदि जाएंगी है, यह उनलैन प्रेक्रेर रहेगी, इसमें अपनी उपकश को यह our बेच की अधिक लिएख करальная का है. जो ये सरकार ने पेसे बढ़ाएंगे, डेड़े सरे हमारे को फाइदा मिलेगा और पाइदा करने की समता रखेंगे अतिरित पुलीस महानिदीशक अशुक राठोड आज बुंदी बूग गया जठे वनानों पुलीस अधिक्षक कारेलाय माई व्यवस्थामारों जाई जो लेवन रिशाते साथे जिलारा अधिकार्या रीपी बैठक ली बैठक मैं एडिशनल डीजीपी पुलीस अधिकार्या ने जनता सु जुडाव राखपा और उनारी समस्यारों समाधान करंडरा निर्तेश दिया इन दोरान कोटा रेंज आई जी रविदत काड बूंदी पुलीस अधिक्षक राजेंद मीना और अतिरिक्त पुलीस अधिक्षक उमाशर्मा समेत काई अधिकारी मौजूद रिया जो हमारा व्यवस्ता है जिसमें वाशिक डिरिक्षन जिले का होता है तो उस संदव में आज सभी अधिकारीों के साथ बैठके एक चर्चा की गई कि क्या-क्या ऐसे बिंदू हैं जिनमें हम और सकारात्मत तरीके से कारे करें जिसे हमारी पुलिसिंग व्यवस्ता और सुद्रेड़ों सभी बिंदूँ पे ये चर्चा हूँ और अल्टिमेटली जो हम काम करते हैं वो है आम जन के लिए तो आम जन को हम किस तरह से और बहतर पुलिस व्यवस्ता प्रदान कर सकें तो इसका उद्दिश ही यह था सरदी बढ़बारे साथे ही दमा और अस्थमारा मरीजारी संख्या भी बढ़बा लाग की है आपना आहार और दिनचरिया माय परिवर्तन कर मोसमी बीमारे सु बचियो जा सके है सरदीरे दोरान कया आहार दिनचरिया राखा और इनबारे माय जानकारी दी है जैपुरा प्राकरतिक चिकिसाले रासचीव डॉक्टर कुल्भूशन बेराथी मोसम में परिवर्तन के साथ ही रोगों की संख्या भी बढ़ने लगी है दमा और अस्थमा के जैसे मरीज बढ़ने लगी है आज हमारे साथ में मौझूद है प्राकरतिक चिकिसाले के सचेव कुल्भूशन बेराथी आई इनसे जानते हैं इस मोसम में कैसे रोगों से बचा जाए अभी जो मोसम में परिवर्तन आया है उसके बाद में मरीजों के किस प्रकार के मरीजों के संख्या बढ़ी है देखिए प्राकरतिक चिकिसाले में इस से में जो है जैस प्राउनकाइटिस है अस्थमा है जोइन पेन है ऐसे शीद कालिन रितु में ऐसे रोगियों की संख्या बढ़ जाती है क्योंकि ऐसे रोग रोगी को ज़्यादा प्रभावित करते हैं शीद कालिन रितु में तो हमारा शरीर पंच तत्तों से बना है तो हम पंच तत्तों के माध्यम से जैसे मिट्टी चिकित्सा है जल चिकित्सा है और आकास धूप प्रकास इसके द्वारा हमें प्राकरतिक चिकित्सा के माध्यम से इन रोगों का उपचार करते हैं यदि कोई अस्तमा से पीडित है, दमा से पीडित है, तो जिस प्रकार जल चिकित्सा में हम गरम ठंडा सेख देते हैं उनको, मिट्टी चिकित्सा में मिट्टी की पट्टी का प्रियोग किया जता है, जिसमें गरम पट्टी का भी प्रियोग किया जता है, ठंडी पट्टी का निवाया कटीशनान ये अनेक ऐसी प्राकर्तिक चिकित्सा पदतिया हैं जिसके माध्यम से इन रोगों से निदान पाया जा सकता है। आम आदमी इसमें किस प्रकार अपनी दिन्चरिया को बदले कि वो इन रोगों से पीडी दिना हूँ। देखिए हमें प्रकर्ति की और बढ़ना चाहिए प्रकर्ति के नियमों का पालन करना चाहिए जिस प्रकार प्रकर्ति के अनुसार मोसम बदलते हैं शीत रितु आती है ग्रिश्म रितु आती है बरसा रितु आती है ऐसी इस्तिति में हमें उसी रितु के अनुसार अपनी दि पहर का जाता है नमक, मैदा और चीनी ये शरीर को बहुत ही नुकसान पहुंचाते हैं यदि जितना आप इनसे बचेंगे जितने आपका शरीर जो जिसको पचा सकता है जो हमारे शरीर के उपयोगी रहेंगा वे किवल प्राकरतिक सब्जियां हैं फल हैं उनका प्रियोग करे रहेंगे तो स्वस्त रहेंगे अधिक खाएंगे तो रोगी रहेंगे दिन्चरी और आहर में परिवर्तन करके आप बहुत स्वस्त रह सकते हैं कैमरा परसन हनुमान जैस्वाल के साथ मैं जया गुपता दूरदर्शन प्रदेश्टरा कई शेहरा माई वायू प्रदूशन्री इस्तती इन दिना कंभीर बन्योडी है इन रिचालता जैपूर भिवाडी सीकर और श्री गंगानगर माई वायू गुणवता सूचकांग रेड चोन माई पूग कियो है राजजरा पांच शेहरा माई खराब एक्य के कारण बतायो जारियो है राजदानी जैपूर माई भी सबसु ज़्यादा खराब एक्यू आई 343 मांसरोव और शेत्र माई दर्स करयो कियो है वायू प्रदूशन्री इस्तती ने देखता थका राज्यसरकार अलवर और भरतपूर जिला माई ग्रेडिट रेस्पॉंस ए एकिस ताड़ी को है एर कॉलिट इंडेस में जरू मरला काफी सुदार हुआ है कास्तर पर अबना अज़दा में अब भी लेस देन 150 है बरतपूर में भी लेस देन 150 है और बीवाडी में भी 300 के नीचे है आज के सुबह के मरला एर कॉलिट इंडेस है तो प्रयास था हम पू खबर मौसम सु है प्रदेश में सर्दी रो असर तेज होई गयो है रात रे पचे अब दिन रो तापमान माई भी गिरावट दर्स करी जारी है प्रदेश रा कई शेहरा माई न्यूंतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस सुकम रिकॉर्ड करयो गयो प्रदेश माई सब सुकम सी कर रा फतेपूर माई 6.7 डिग्री सेल्सियस दर्स करी गयो और बुलेटिन रे अंतमाय मुख्य खबरा एकर फेरो राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू नई दिल्ली माय डॉक्टर हरे कृष्ण महताबरी 125 वी जैनती समारो ने करिया संबोधित कया डॉक्टर महताबरी देश ने एक जुट करबा मायरी एहम भुमी का के संजय मूर्ती बणिया भारत ता नियंत्रक और महाले का परिक्षक राष्टपती द्रॉपदी मुर्मू दिलाई पद और गोपनियता रिशपद पणजी माय हो रिया अंतराष्टिय भारतिय फिल्म महसव माई प्रसार भारती रा ओटिटी प्लेटफॉर्म वेप्स ने करियो गयो लॉंच अब बिना किनी सब्स्क्रिप्सन रे आपना पसंदीदा दूर्दशन क्लासिक्स ने आसानी सुकर्यों चासकेनों स्ट्रीम प्रदेश माय साथ विधान सभावा खातर हुया उक्चुनावरी 23 नवंबन वेली मतगणना निर्वाचन विभाग मतगणनारी सगली तैयार्या करी पूरी अर प्रदेश माय तापमान माय कमी आवासु सर्दीर असर हुयो तेज सब सुकम यूंतम तापमान सीकर अफ अधेपूर माय छे दश्मलाव साथ डिक्री सेल्स करिए उतर डिडी राजस्थान सोशल मीडिया राज सगला प्लेटफॉर्म और OTT प्लेटफॉर्म वेब्स माते भी उपलब्द है आप वठे भी डिडी न्यूस राजस्थान राज सगला करेक्रमा ने देख सको हो फेलाल राजस्थानी खब्रार ओबलेटिन अठाई पुरो हो आप देखता रही जो डिडी राजस्थान नमस्कार